नमस्कार दोस्तों मैं अर्विन सर आप सभी का अपने चैनल पर स्वागत करता हूं जैसा कि हम लोग algebra discuss कर रहे थे और algebra में हम लोगोंने part 1, part 2, part 3 discuss कर चुके हैं जिनमें हमने बहुती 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 प्रशनों को किया ठीक है अब इसे आगे कि जो प्रश plus 1 upon m-2 ठीक है तो मैं आपको यहाँ पर एक suggestion यह देना चाहूंगा कि आप यह देखिए यहाँ पर m-2 लिखा हुआ है इसको आप x माल लेजे समझने के लिए इसको क्या माल लेजे x जब आप इसको x मानेंगे तो आप देखिए यह आपको कैसे दिखाई देगा x square और यह क सवाल यह आया कि यहाँ पर तो m-2 है लेकिन यहाँ पर m-2 नहीं है जब यहाँ पर m-2 नहीं है तो m-2 बनाना पड़ेगा m-2 बनाने के लिए हम क्या करेंगे इधर minus 2 कर देंगे जब इधर minus 2 करेंगे तो आप इधर भी minus 2 करेंगे मतलब left hand side से भी 2 गटा दिया और right hand side से गटा दिया जब दो इधर खटा आएंगे तो हमारे पास बचेगा भई m-2 इसे हम अगर x माल लें इसे हम अगर x माल लें तो हमारे पास यहाँ पर क्या बचा 2 खोद एडिया लगाईए कि x plus 1 upon x ब्राबर 2 है तो x square plus 1 upon x square ब्राबर क्या होगा आपने पढ़ा है k square minus 2 मतलब 2 का square minus 2 मतलब 2 दूनी 4, 4 में से 2 कम करेंगे 2 तो आप का answer हो जाएगा c ऐसे हम निकाल सकते हो कि left hand side right hand side के बराबर होना चाहिए अगर हम x की value बन लगा दें तो 1 plus 1 upon 1 मतलब 1 plus 1 बराबर 2 हो जाएगा तो x की value कितनी मिली बन तो हम यहापे लगाएंगे 1 का square और plus 1 upon 1 का square तो हमें कितना मिलेगा 2 मिलेगा समझ रहे हैं आप तो ऐसे question बहुत आजानी से हो जाते हैं बहुत simply तरीके से हो जाते हैं ठीक है अगे देखते हैं नया question next question देखेंगे अब यह देखें कितना सही question है ठीक है यह भी exam में कई वार आया है repeat हुआ है अब यह भी repeat हुआ है तो इसको भी समझे लेते हैं वही कैसे करके पूछा जाता है कि 5a plus 1 upon 3a बराबर 5 है तो 9a का square plus 1 upon 25a का square बताईए ऐसे question कभी भी है ना exam में तो सबसे पहले तो आप इसको simply किज़े यह लिखा हुआ है 3a का whole square यह लिखा हुआ है 1 upon 5a का whole square ठीक है अब यहाँ पर देखें आपको दिया है क्या है यहाँ पर 3a उपर है यहाँ 5a उपर है यहाँ 3a नीचे यहाँ 5a नीचे है आपको क्या करना है कि भाई जब तक यह चीज सिमलर नहीं होगी जब तक solve नहीं होगा आपको मैं बोलूँगा ऐसे question को similar करने के लिए यहाँ पर देखें क्या क्या है यहाँ पर क्या है 3 यहाँ पर क्या है 5 3 और 5 है ना तो मैं आपको बोलूँगा दोनों साइड में आप क्या करिए दोनों साइड में आप 3 upon 5 से multiply कर दीजे मतलब 5A है ना इसको 3 upon 5 से multiply किजे इसको 3 upon 5 से multiply किजे और इसको 3 upon 5 से multiply किजे मैंने कैसे sense लगाया कि किस से multiply करनी है तो sense लगाने के लिए यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर 3 है यहाँ 5 है तो 3 upon 5 से पूरी equation को मैं जब multiply गरूँगा तो क्या मिलेगा मुझे 5 से 5 cancel मेरे पास बचा 3 है 3 से 3 cancel मेरे पास बचा बन पॉन 5 है बराबर 5 से 5 cancel मेरे पास बचा 3 तो मेरे पास आ गया 3a प्लस बन पॉन 5 is equal to 3 इसी बात है इस पर भी square चड़ जाएगा और इस पर भी square चड़ जाएगा a का square मतलब 3a का square हो जाएगा 9a square b का square मतलब 1 upon 5a का square होगा तो 1 upon 25a square हो जाएगा फिर 2ab तो 2 into 3a into 1 upon 5a बराबर 3 तिया 9 अब क्या करना है कि हमारे पास 9a square प्लस 1 upon 25a square ठीक है अब क्या करना है a से a cancel हो जाएगा हमारे पास क्या बचा 2 तीया 6 6 बटा 5 बराबर क्या है no तो हमें भाई जो चाहिए हमें क्या चाहिए 9a square और प्लस बन अपॉन 25a square चाहिए हम क्या करेंगे 9 के तरफ ले जाएगे 6 अपॉन 5 को तो 5 नहीं 45, 45 से 6 कम करेंगे तो 49 बटा 5, हमारे पास answer आएगा 49 बटा 5 मतलब D answer, ठीक है, क्या आएगा, D answer आएगा, ओके, चलिए, next question देख लेते हैं, next question है, question number 31, आप 31 भी देखिए, इसी तरह का similar question है, इसी तरह का similar question है, इसको कैसे करेंगे, कि 2x प्लस बन अपॉन 3x ब्रावर 6 है, तो 3x प्लस बन अपॉन 2x ब्रावर क्या होगा, आप यहां देखिए, 3 और यहां पर 2, यहां पर उल्टा है, तो आप 3 अपॉन 2 से मल्ले पलाए गर दीजे पूरी equation को, 3 अपॉन 2 से यहां पर, 3 अपॉन 2 से यहां पर, 2 से 2 cancel, 3 से 3 cancel, बचा क्या, 3x अपॉन 3x, यहां देखिए, यहां पर 3x बचा, प्लस, यहां पर क्या बचा, 1 अपॉन 2x, यहां पर देहन दो, 2 एकम दो, 2 तिया 6, मदब 3 तिया 9, तो आप देख पा रहे होंगे, कि 3x प्लस 1 अपॉन 2x ब्रावर क्या आ गया, 9, तो आपका आंसर हो जाए 9, ओके, चलिए, नेक्ट देख लेता है, अब इस कोशन को कैसे बनाएंगे, हम लोग पहले चर्चा कर चुके हैं, ठीक है, हम लोग इस प्रशन के बारे में पहले भी चर्चा कर चुके हैं, कि x स्क्वेर प्लस 1 अपॉन x स्क्वेर ब्रावर 34 है, तो x प्लस ब्रावर क्या होगा, मैं आपको बता चुकाता है कि जब इसका हम बर्गमूल लेंगे, तो इसका बर्गमूल आएगा, x प्लस 1 अपॉन x, और इसका बर्गमूल तो आएगा नहीं, तो 34 में 2 जोलेंगे, या 2 घट आएगे, मैंने आपको रूल बता चुका हूँ, जब 34 में 2 जोलेंग, 36 अगर तो 32 मिलता, 32 किसी का पर्फेक्ट पर्गमूल नहीं होता, ठीक है, तो हमारे पास x प्लस 1 अपॉन x की वैलू कितनी आ गए, 6, तो आपका अंसर हो जाएगा, b, ओके, चलिए, नेक्स्ट कोशन देख लेते हैं, नेक्स्ट कोशन देख लेते हैं, वई, एक्स प्लस 1 अपॉन x ब्रावर 2 है, तो x की पावर 32 माइनस बन अपॉन x की पावर 47 क्या होगा, अब ऐसे कोशन में मैं आपको बताओं, जिनमें भी equal में 2 दे रखा है, या कोई और value दे रखी है, तो आप सबसे एक कम ये भी कर सकते हो, कि यहाँ पर x की value निकाल लो, होंगी और verify करेंगे मतलब अगर हम क्या रखें कि हैं यहां पर दो आ जाए तो आप boiling sir एक रख हीए यह यह तो इसका मतलब है एक्स की value कितनी हो गई एकailing जाए टो डाफ एक टाश्यपी अगडिस हो जाएगा माइनस एक कब आवर 47tra हो जाएगा वैक एक ही पावर वत 30 कं मतलब 1 और एक से घुटाएंगे तो start which जीडाँबें सूर्ज इ driven तो या जएका अइसर फूर्ज पॉर्ज वाउटब करीस का मतलब एक दस्कोर बीच्से का感ागा जीर Gordon यह कुशन अद सूर्पहिगे सिंलर वैसा ही है अगर आप सीखना चाहें तो पर आप क्या लगा लीजिए 1, यहां पर क्या लगा लीजिए 1, तभी 1 प्लस 1 बराबर 2 हो जाएगा, इसका मतलब x की बैलू कितनी आगई, x की बैलू आगई 1, जब बन आगे तो 1 की पावर 8 करोगे, 1 की पावर 5 करोगे, 1 की पावर 3 करोगे, प्लस 1, आपने पढ़ा है कि next question देख लेता है, next question क्या है कि x plus 1 upon x plus 1 is equal to 1 है, कितना है, 1, और आपको x plus 1 की पावर 5 और प्लस 1 upon x plus 1 की पावर 5 को निकालना है, अब आप कहेंगे सर, देखे, x plus 1 यहाँ पर, x plus 1 यहाँ पर, यहाँ पर भी x plus 1 होना चाहिए, लेकिन x plus 1 नहीं है, तो आप क्या करी है, बन जोड लीचे है, इधर भी बन जोड लीचे है, जब इधर आपने जोड़ा है, तो कि भई, x plus 1 और 1 upon x plus 1, जो है वो कितना हो गया, 2, मतलब ही आया, कि मैं अगर आपसे बोलूँ, कि अगर मैं x plus 1 की value बन लगा दूँ, और यहाँ बन लगा दूँ, तो 1 plus 1 कितना हो जाएगा, 2, तो बिना मेहनत करें, मुझे x plus 1 की value मिल जाएगी, 1, इसका मतलब है, यहाँ पर बन लगाऊंगा मैं, यहाँ पर बन लगाऊंगा, तो मुझे कितना मिलेगा, 2, तो आपका answer हो जाएगा, A, क्या हो जाएगा, A, clear, चलिए, आगे दिखते हैं, आगे दिखते हैं, next question, एक और बहुत प्यार ऐसा question है, इसको करेंगे, दोगो इसको करनें के दो तरीके, एक तरीका तो यह कि left hand side is equal to right hand side वाले concept से करेंगे हम लोग, और एक तरीका यह है कि आप सीधे concept लगा सकते हैं, क्या लगा सकते हैं, आपने पढ़ा है, इसका concept पढ़ा है, k square minus 2, इसका पढ़ा है, k cube minus 3 के, मतलब हम यहां पर 2 लगाएंगे, तो 2 का square minus 2, और 2 का cube minus 3 गुणा 2, मतलब 2 दूनी 4 में से 2 कम करेंगे, 2 बचेगा, 2 दूनी 4 दूनी 8 और 3 दूनी 6 यहां से 2 बचेगा, तो आपके पास आजाएगा total 4, एक तरीका तो यह है, तरीका दूसरा कौन सा है, कि left hand side की value अगर आप एक लगाते हैं, तब verify हो जाएगा, मतलब x की value कितनी मिल गई, 1 मिल गई, तो हम क्या करेंगे, 1 का square plus 1 upon 1 का square, 1 का q plus 1 upon 1 का cube, मतलब यहां से 1 का square बनो गया, 1 upon 1 का square बनो गया, यहां पर 2 मिलेगा, यहां से भी क्या मिलेगा, 2, आपको क्या मिलेगा, 4, तो आपका हो जाएग B option पासमझ में आ रही होगे आपको चलिए आगे देख लेते हैं next question को next question है 37 और यह देखे कई बार exam में repeat हुआ है कई बार आता है कि x की power 100 plus 1 upon x की power 100 की value find case है तो आपको देख क्या रखे x plus 1 upon x बार दू दे रिखा है तो वही पराणया वाला कि अगर हम x की जगपे बन लगा दें तो 1 plus 1 is equal to 2 हो जाएगा तो हमें x की value बन रखने से काम चल जा रहा है न तो हम यहाप लगाएंगे क्या लगाएंगे बन की power 100 क्या मिलेगा दो अब कहांसर हो जाएगा एक किलियर चलिए ऐसी देखते है next question next question है 38 38 देखिए थोड़ इसी महिनत करवाएगा यह question अब इस question को भी करने के हमारे पास दो तरीक है एक तरीका है या तो हम concept में गणबट कर लें इसको और एक तरीका है या तो हम सीदे सीदे verify कर लें अब आपने कहा कि अगर हम दोनों तरफ x से भाग कर दें, तो हमारे पास ये ऐसे लिखा हुआ है, हम दोनों तरफ x से भाग कर दे रहें, तो x से x खतम, इस x से एक x खतम, तो हमारे पास बचेगा x प्लस बन अपॉन x ब्रावर 2, मतलब क्या है कि x की वैलू बन लगाएंगे, कितरी लगाएंगे बन, तो ये condition verify हो जाएगी, तो लगा लेजे भी हाँ पर, बन की पावर 4, बन अपॉन बन की पावर 2, बन का स्क्वार 3 इंटू 1 प्लस बन, क्या करेंगे हम लोग, बन का स्क्वार 2 बन गया, बन का स्क्वार 2 इंटू 1 थ्री हो गया और बन हो गया, एक एक दो और तीन से दो गटाओ, तो दो बटा माइनस बन, मतलब माइनस का टू आंसर आएगा, due option, ओके, अच्छा दूसरा तरीका क्या है, जो मैं आपको बदा आ रहा था, दूसरा तरीका देखी क्या है, दूसरा तरीका ये था क आप यहां से क्या ले ले लेते हैं, आप यहां से common ले लेते हैं कितना x, तो यहां बसता x cube प्लस बन पोन x cube, ठीक है, ऐसा बसता, और ऐसे ही मैं यहां पर अगर मैं x से भाग करा देता, यहां पर मैं x common यहां से लेता, तो यहां बसता x माइनस 3 प्लस बन पोन x, ओके, नीचे का है हमारे पास हमारे पास है x प्लस बन अपोन x और माइनस 3 ओके और यह मान किसका है यह मान के का है और के का मान कितना आचुका है जब हमने इसको solve किया x को x हमने भाग किया इसको तो x प्लस बन अपोन x बचा बरावर 2 बचा तो यहाँ पर हम लगाएंगे 2 का क्यूब माइनस 3 इंटू 2 अपन में यहाँ पर लगाओगे आप 2 माइनस 3 मतलब 2 दूनी 4 दूनी 8 और 3 दूनी 6 और 2 में से 3 कम करिंग माइनस 1 तो इसका मतलब 2 बटा माइनस 1 बरावर माइनस 1 तो आपको जैसा ठीक लगए वैसा कर सकते हैं अगर आप कॉंसेप्ट से करना साथ है कॉंसेप्ट से कर लीजी है और इसको बेरिफाइ करना साथ है तो बेरिफाइ कर लीजी है अगला कुशन देखेंगे 39 कुशन नमबर 39 x प्लस बन पून x ब्रावर 2 है तो root x प्लस बन पून root x की value आपको find करना है तो वही काम है यहाँ पर भी अगर हम बन लगाएंगे तो condition verify हो रही है तो हम यहाँ बन लगाएंगे तो यहाँ पर root 1 हो जाएगा यहाँ पर बन पून root 1 हो जाएगा और बन का root 1 होता है आपको कितना मिलेगा तो यह आपका answer ऐसे question पलक जपकते हो जाएंगे ठीक है तो इन पर आप एक-एक question सबके लगा के दिख लिए जिससे आपको idea लग जाएगा कैसे करना है अब यह question दोड़ा से interested है क्यों बच्चे कहेंगे सर आपने उससे पहले दोनों concept समझाये थे जब दोनों समझाये थे तो दोनों का क्या meaning था यहाँ पर भई एकस प्लस बन अपने एकस ब्रावर फाइब है अब तक दो हुआ करता था तो value potency करते थे verify हो जाया करता था अब जिनका question पर command है वही कर पाएगा नहीं तो नहीं कर पाएगे वही क्या करना है हम यहाँ से x से उपर हम x common ले लेता है जो उपर x common लेंगे तो यहाँ पर power 3 बचेगा और यहाँ पर वही नीचे आ जाएगा x power 3 कभी धियान रखना अगर कहीं x plus 1 लिखा है और मैं अगर बोलू इससे मुझे x common चाहिए तो यहाँ से तो x जगया तो यहाँ बन बचेगा यहाँ पर आ जाएगा 1 upon x फ़र समझो कि अगर x square plus x plus 1 लिखा हुआ है कहीं मैं आप से कहूँ x common लेना तो x लेलिया चलो यहाँ पर बचेगा x यहाँ x जाचों का दुबबन यहाँ नहीं था तो यहाँ नीचे आ जाएगा ऐसे होता है common लेने का मतलब ठीक है यह बात समझ क्यों होगे आप खेर यह चीज यहाँ से आ गई नीचे भी मैं गर x common लेलू तो मिरे पास क्या बच्चा x माइनस यहाँ बचेगा 3 यहाँ बचेगा बन पॉन x x ही x का दो तो यह आपको पता है यह आपका x cube प्लस बन पॉन x cube चल रहा है यहाँ पर दुखो यह चीज x प्लस बन पॉन x है और माइनस का 3 है एक बात आप जानती हो है मैं इससे पहले चोकी इससे पहले मैं आपको concept पढ़ाएं कि यह concept बन रहा है k cube माइनस 3 केगा इसको हम k कह सकते हैं इसको 3 कह सकते हैं क्योंकि यह किसको represent करेगा k को आप यहाँ लगाओगे तो 5 का cube माइनस 3 इंटू 5 यहाँ 5 माइनस 3 हो जाएगा तो 25 पंजे 125 और 35 पंजे 15 125 से 15 कम कर एक 110 बचेगा और 5 से 3 कम कर एक 2 बचेगा 2 से काटेंगे 110 को तो बचेगा 55 अब का अंसर हो जाएगा 55 मतलब D option हो जाएगा ठीक आगे देखते है question number 41 41 देखिए 41 में क्या है x plus 2 upon x is equal to 1 है तो x square plus x plus 2 upon x square 1 minus x का मान बताना अब ऐसे question को करने के लिए भी हमारे पास कई तरीके हैं ठीक है तो कई तरीके हैं तो हम उनको कैसे apply कर सकते हैं कैसे लगा सकते हैं यह देख लेते हैं भई इसको इसको तरीके तो कई हैं हमारे पास हम लोग एक तरीका यहां पर भई 1 minus x की बेलो लगा सकते हैं 2 upon x और यहां पर हम लोग और क्या गड़ सकते हैं देखिए इसको solve करेंगे तो हमारे पास बचेगा x square प्लस 2 अपॉन में x बराबर बन मतलब x square प्लस 2 बराबर हो जाएगा x एक चीज़ तो यहां से मिल गई कि x square प्लस 2 जो दे रखा है इसको हम लगा सकते हैं x पहले चीज़ दूसरी चीज़ यहां से देखो अगर हम x को इदर भेज दें तो 2 अपॉन x बराबर हमारे पास बचेगा बन माइनस x ठीक है अब लगा लिजे भई x square प्लस 2 हमें दे रखा है तो हम लोग क्या करेंगे जो x square प्लस 2 बराबर x लगाएंगे तो इसकी जगे पह हम लगा दे रहें x और यहां x पहले से है यहां पर x square है कोई बात नहीं यहां 1 माइनस x है और 1 माइनस x की बेलों हम लगा सकते है 2 अपॉन x ठीक क्या करना है x से x कतम और हमारे पास यहां पहले क्या बचा x x हो गया 2x निची देखिए 2 की x से करेंगे 2x और 2x से 2x करेंगे तो हमारे पास आजाएगा बन मतलब condition verify हो गई हमारे पास क्या आजाएगा बन आजाएगा चलिए आगे दिख लेते हैं next question next question है question number 42 question number 42 को कैसे बनाएगे हमें दे रखा है x plus 1 पॉन x ब्रावर 3 तो हमें find करना है 3x square minus 4x plus 3 और upon में x square minus x plus 1 अब ऐसे question में क्या करेंगे हम लोग सबसे पहले तो आप इसको question बनाएगे आप उपर से x को मल लेंगे अंदर बचेगा 3x ओके और minus 4 और plus का 3 upon x clear नेची देखेंगे आप यहां से x को मल लेंगे तो हमारे पास बचेगा x minus 1 plus 1 upon x x है x कतम अब एक बात देखेंगे हमारे पास 3x है और यह हमारे पास 3 upon x है और minus 4 है नेची देखेंगे हमारे पास है x plus 1 upon x minus 1 हम लोग क्या करेंगे उपर से 3 को मल लेंगे तो हमारे पास क्या बचा है x plus 1 upon x minus 4 हमारे पास नेची है x plus 1 upon x माइनस 1 हम जानते हैं कि x पलस представля profit upon x की value 3 है तो हम लोग 3 और 20 की value हम 3 लगाएंगे माइनस 4 करेंगे यहाँ पर हम 3 लगाएंगे माइनस 1 करेंगे 3 3 9 में से 4 कम करेंगे 5 बचेगा 2 3 में से 1 कम करेंगे 2 बचेगा तो मारे पास answer आएगा 5 बटा 2 कितना आएगा भई पांच बटा दो आएगा ओके चले आगे बढ़ते हैं हमें x square minus 3x plus 1 बराबर 0 तो x के पाँच प्लस बन पून x के पाँच की बेलू बतानी है अब भई इसके लिए मैंने आपको पहले concept बता चुक हूँ इसके लिए concept लगाते हैं हम लोग k square minus 2 k cube minus 3k minus k यह formula आप याद रखेंगे तो power 5 का होता है ठीक है क्या करना है हमें हमें करना यह है कि हम यहाँ पर x square plus 1 को रोक लेते हैं 3x को दरबेश देते हैं हम पूरी equation में जब x से भाग कराएंगे तो हमारे पास यहाँ बचेगा x यहाँ बचेगा 1 upon x और यहाँ हो जाएगा 3 मतलब x plus 1 upon x ब्रावर 3 है और 3 का यह का काम करेगा k का तो लगाएंगे यहाँ पर 3 का square minus 2 3 का cube minus 3 into 3 बचेगा 7 मतलब हमारे पास बचेगा 123 कितना बचेगा एक सौतेथ ही आपका हो जाएगा 4 option ठीग है एक कौन सवाल देख लेते हैं हम लोग अन्तिम सवाल इसे कैसे बनाओगे आप अब देखें इसमें सीधे सीधे क्या कहा जा रहा है पावर सिक्स में जाना है हमें X प्लस बर्न पून X की वेलू दे रखिए अब हमारे पास 6 में जाने के होते हैं तरीके 2 कौन कौन से तरीके हैं एक बार तो हम इसका करें cube फिर कर दें square या फिर हम करें इसका square फिर कर दें cube दोनों तरीके समझे बई मैंने आपको बताया था कि अगर x प्लस बन पून x बरावर हमें k दिया है तो हम इसका cube निकालेंगे अगर तो हम लोगों ने पढ़ा है इसका cube होता है k cube माइनस 3 के अगर हम इसका फिर square करेंगे तो यह 6 बन जाएगा और यह बन जाएगा k cube माइनस 3 के का square माइनस 2 या फिर उल्टा काम करेंगे पहले square की जिसके बाद cube कीजिए है ना तो हम लोग वही काम करेंगे बारी बारी से कि वही एक बार हम करेंगे इसका square square करेंगे तो x square plus 1 upon x square बरावर कितना बचेगा बरावर बचेगा हमारे पास भई 5 का square माइनस 2 k square माइनस 2 होता है तो 25 मैंचे 2 कम करेंगे बचे का 20 है, एक वर हम इसका cube करेंगे तो घाद 2 cube करेंगे, 6 हो जाएगा cube करेंगे, तो 6 हो जाएगा cube का concept लगेगा, 30 का cube minus 3 into 20 हम लोग क्या करेंगे भई, इसको लिखेंगे, 23 गुणा, 23, गुणा 23, minus 3 गुणा, 23, आपका होता है 33, 99 इनकी multiply करेंगे और minus करेंगे तो हमारे पास आएगा 12, 0, 99 यह आपका हो जाएगा E option, ठीक है क्या हो जाएगा, E option तो हम लोग question बन से लिए कि 44 तक discuss कर चुके है बाकिए question हम लोग बात करेंगे next class में, ठीक है तब तक तब तक ते लिए आपने question को जम के practice कीजिए, अच्छे से लगाईए क्योंकि एडवांस part और मेंस part प्रिलिम सभी में help करता है, ठीक है चलिए, all the best